पवंदी परुनिता के लिए एक बड़ी गुड नीउस सामने आई है जिसे सुनकर आप सबी के होश उड़ जाएंगे क्योंकि पवंदी परुनिता अब बहुत बड़े हो चुके हैं, बहुत आगे निकल चुके हैं पवंदीप अरुनिता की शादी को लेकर बड़ी अपडेट सामने आई है आखिर ऐसा क्या हुआ कि फिर से पवंदीप अरुनिता की शादी का शोर जोरो शोरो से होने लगा है फैंस आपको बता दे पवंदीप अरुनिता शादी के सलसले में मुंबई गये हुएं दोनों को मीटिंग करते देखा गया विशक आपके दिल की धड़कने तेज हो गई होगी क्योंकि फैंस तो इसी दिन का इंतजार कर रहे थे काफी वक्त से इंतजार हो रहा था कि कब क्राग में भी तो आपको कन्फुर्म कर दें कि पर रुनिता शादी के स्पीक दोस्त मोहमत दानिश को स्पेशल भेचा गया रहा क defensive पवंदीप दानिश को पवंदा बोलते हैं तो अरुनिता भी दानिश को अपना बड़ा भाई मानती हैं तो ऐसे में इनका एक दूसरे के लिए खास रिष्टा रहा ना और इस रिष्टे को निर्भाने पवंदी परुम्ता जरूर जाएंगे अभी दानिश दी शादी के अपडेट पूरी नहीं पवंदी परुनिता का एक दिल्चस्व वीडियो ने शोशल मीडिया यूजर्स को हिला कर रख दिया पवंदी परुनिता का ये अंदाज आप चाहकर भी एक नोड नहीं कर सकते और वीडियो आपकी नजरों से मिस ना हो जाए कहीं इसलिए आप भी वीडियो को देखिए पवंदी परुनिता एक दूसरे के लिए कितने लखी है और कितने स्पेशल है तो वीडियो में एक जलक दिखाता है जिसमें दोनों के विचार भी एक जैसे मिलते हैं मंच पर दोनों सम्मानत करने वालों के पैर भी एक साथ चूते हैं हाथ भी जोड़ते हैं और उसके बाद जब पवंदीब अपने फैन से मिलते हैं तब तो हदे ही पारो जाती हैं लोग इन्हें दे का शौक रह जाते हैं इतने जादा शौक होते हैं कि एक लेजी पवंदीब के गाल को अपनी उंगलियों से चूकर देख रही हैं कि सच में उनके सामने पवंदीब हैं सच में वो पवंदीब को देख रही है उसे यकीन नहीं होता तो वो पवंदीब के गालों को छूक के देख रही है अब ये तो बात सच में शौक करने वाली है पवंदीब इतने बड़े स्टार्स होने के बाद भी लोगों से आम लोगों की तर करने में लगी हुई है उसे अभी तक होश नहीं आता कि पवंदीप उनके सामने खड़े हैं उनको बार-बार टच किये जा रही है उसके हाथ को नोटस करने के बाद सोचल मीडिया पर हां गावमर्ज गया पवंदीप कोई इस वीडियो को खुब पसंद क्या जा रहा है कांचिलाल बीमार है और बीमारी की वज़े से ही वो लंबे ब्रेक पर थी और फिर से घर चली गई है एस बीच अरुनिता के गले का माला भी तमाम सबाल खड़े कर रहा है काफी टाइम से अरुनता कांचिलाल को रुद्राक्ष वाली माला पहने देखा जा रहा था और को बीमारी से जोड़ा जा रहा है ऐसा कहा जा रहा है कि आरुनिता जब से विदेश यात्रा से घर लोटी थी तब से वो बीमार थी हाला कि उनकी बीमारी क्या है इस बारे में पता नहीं चला है लेकिन कहा जा रहा है कि उन्हें नजर भी लग जाती है जिसकी वज़े से उ शायद this लिए आरोनिता हर शो में इस माला को अपने गले में पहन कर रखती हैं कभी वह इस माल यह से उतारती नहीं है आरुनिता ह午 दौणी शो में भी ड्रस पर यह माला पहने दिखाई दी थी विदेश में भी आरुनिता इस माला के साथ दिखाई दी जब कुछ टाइम पहले आरुनिता पवंदीप और जोती दीप इनकी पूरी टीम मालदीप शो में गए थे तब भी आरुनिता को इस माला के साथ देखा गया और आप लगातार आरुनिता इसी माला में दिखती हैं अब सवाल यह है कि क्या सच में अरुनिता का ये माला बीमारी का सबसे बड़ा राज है। अरुनिता बीमारी से बशने के लिए या यू कहें कि नजर से बशने के लिए ये माला पहन नहीं दी। तो इसमें कोई गलत बात भी नहीं है। अगर वो उससे बशना चाहती है और उन्हें किसी ने ये मालय की राय दिये तो वो पहन रही है तो उसके लिए उनकी लिए अच्छी बात है लेकिन बीमारी क्या है अभी तक इस बार में पता नहीं चला है क्योंकि आरुनिता को इस तरह से कभी गायव होते नहीं देखा गया जैसे ही वो शो में गई फिर से बिमार पड़ गई तो क्या वो ये माला भी काम नहीं कर रहा है क्या सच में अरुनिता बिमारी की वज़े से घर में गई है फिलाल तो अरुनिता के आने के बाद ही इन सवालों का जबाब मिल पाएगा क्योंकि पवंदीब तो अपना काम श के बाद पवंदी पारुनिता हल्दवानी फेस्टिबल में एक साथ नज़र आये हाला कि एक महीना इसे दूर नहीं थे लेकिन फैंस के लिए एक महीना भी एक बरस के बराबर हो गया कुमाव फेस्टिबल में आसपास के हर एक इलाके की खास संस्कृति को दर्शाया गया था आसपास के हर मशूर चीज़ को इस फेस्टिबल में एक छाते के निचे दिखाया जो की कुमाव फेस्टिबल कहलाता है इस फेस्टिबल में पवंदी पराजन के पिता सुरेश राजन ने भी परफॉर्मिंस किया था एशो की धूम अभी भी गुंजाई और पवंदी परत कि धेर सारे फेस्टिबल में आरुनिता को भर भर कर प्यार मिला और इन दोनों ने इस दिन को खास यादगार बना दिया लेकिन आप सवाल यह है कि अब कब दोनों एक साथ तासराएंगे तो फेस्टिबल यह दूआ भी आपकी कबूल हो गई है वो गूड नियूस आ गई बड़े रेवल की करने होंगी स्पेशल करनी होंगे और उससे पहले पवंदीपरंता के कहां और कितने शोव निकालाए अभी इसकी जानकारी नहीं मिलिए लेकिन इस बीच भी पवंदीपरंता के एक आथ शोव तो जरूर होंगे उस बारे में कुछ कहां नहीं जा सकता है इन के लावब पवंदीप परंता ने कल असम फेस्टिवल का तोहार वीरू की फोटो भी शुयर करके सभी को शुप काम नाए दी थी अब पवन अलता चंबावत में हो सकते हैं क्योंकि कल पवंदीप की मां का वर्दे था ऐसे में दोनों ने कल वाले दिन को खुब इंजाय क बता दे किसी का भाई किसी की जान शेहनास गिल की डेवियू मोवी होगी यू तो एक्टरस को ये रोल खुद सलमान खान ने ओफर किया था लेकिन ये बार शायद किसी को पता नहीं होगी कि रोल ओफर होने से पहले शेहनास गिल ने सलमान खान का नंबर ब्लॉग कर दिया इस बात का खुलासा को श्रेहनास गिल ने हाली में किया है श्रेहनास गिल ने खुलासा दकपिर्शर्मा के शो में किया उन्होंने बताया कि डोल उफर होने से पहले यह जो सने सल्माश खां का नमबर भौब कर दिया था। मैं अमरिश सर में थी जिस वक्त ये बात हुई जब सलमान खान सर ने मुझे कॉल किया तो वो अनौन नंबर के तौर पर आया श्रेनाज ने बताया कि जब भी किसी अंजान इंसान का नंबर सामने आता तो वो सीधा उसे ब्लॉक करती ऐसे मैं जब सलमान खान का नंबर भी अ आवी को आवेल पर चैक किया और अजदौरा उन्हें पता चला कि वो नमबर सल्मान खान का था। ऐसे में श्रेनाज ने उसे तुरंग लगा और भाई जांग से बात की। तब जाकर उन्हें किसी का भाई किसी की जान का रोल उपर हुगा। शनासगी ने बताया कि किसी का भाई किसी के जान में सलमान खान के साथ काम करने का अनुभब उनका काफी अच्छा रहेगा एक्टर्स ने इस बारे में सिर्फ सपने में सोचा था और अब उनका ये सपना पूरा होने जा रहा है मुझे जरा भी घबराहट मैसूस नहीं हुई मुझे ये भी अच्छा लगा कि मैं फाइनल आउटपुट में काफी अच्छी लगी